सपा संस्थापक mulayam singh yadav के निधन के बाद आज उनकी अस्थियों को विसर्जित किया जाएगा। आज यानी सोमवार को नेताजी की अस्थियों को Haridwar में विसर्जित किया जाना है। गंगा नदी में उन्हें विसर्जित किया जाएगा। इसके लिए Akhilesh यादव और उनके चाचा शिवपाल यादव भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि अब भी कई सपा समर्थक और तमाम राजनीतिक हस्तियां नेताजी को श्रद्धांजलि देने सैफई जा रही हैं। नेताजी mulayam singh yadav की अस्थियों का विसर्जन नमामि गंगे घाट, चंडी घाट पर होने वाला है। mulayam singh की आत्मा की शांति के लिए 21 अक्टूबर को सैफई में धार्मिक रीति रिवाज के साथ शांति हवन का कार्यक्रम भी होगा, जिसमें ब्राह्मण भोज भी कराया जाना है। शांति हवन भी किया जाएगा। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार मां गंगा में अस्थियां विसर्जित करने से इंसान से जुड़ी आत्मा को नया मार्ग मिलता है। Haridwar, प्रयाग आदि जगहों की गंगा तट पर विधि विधान से अस्थियों का विसर्जन किया जाता है। लेकिन इस बीच एक बात और सामने आ रही है कि mulayam singh yadav यानी कि नेताजी का अंतिम संस्कार हो गया, अस्थियों का विसर्जन हो गया, लेकिन उनकी तेरहवीं नहीं होगी। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार किसी व्यक्ति के निधन के बाद उसकी आत्मा की शांति के लिए तेरहवें दिन एक धार्मिक अनुष्ठान किया जाता है, इसे तेरहवीं कहते हैं। लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री mulayam singh yadav की तेरहवीं नहीं होगी। सपा नेता और पूर्व एमएलसी सुनील सिंह राजन के मुताबिक नेताजी की तेरहवीं नहीं होगी, उसकी जगह शांति पाठ और हवन पूजन 21 अक्टूबर को ही किया जाना है। सुनील सिंह साजन ने बताया कि सैफई के आसपास एक दो जिलों में अब तेरहवीं करने की परंपरा नहीं रही। दरअसल जब नेताजी छोटे थे तब सैफई और आसपास के इलाकों में भी तेरहवीं होती थी, मगर जब वे बड़े हुए और राजनीति में आए तो उन्होंने समाज सुधारक के तौर पर कार्य किया। नेताजी का मानना था कि तेरहवीं से गरीब लोग पर आर्थिक बोझ बढ़ता है, इसलिए उन्होंने इस परंपरा को खत्म कर दिया।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।